SK Study Point Siliguri के इस स्पेशल वीडियो में आप देखने जा रहे हैं MODEL ACTIVITY TASK जुलाई 2021 को, और इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे भौतिक विज्ञान PHYSICAL SCIENCE CLASS 9 NEW MODEL ACTIVITY TASK को। अगर अभी तक आप SK Study Point Siliguri को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। इससे दूसरों को भी फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि वे भी SK Study Point Siliguri के क्वालिटी वीडियोस के बारे में जान पाएंगे और उन्हें भी मदद मिलेगी। तो चलिए बिन समय गंवाए शुरू करते हैं। देखिए, MODEL ACTIVITY TASK जो जुलाई महीने में डिस्ट्रीब्यूट किया गया बच्चों को, वह आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। चूँकि हिंदी वर्सन में क्वेश्चंस अवेलेबल नहीं है, तो बांग्ला वर्सन का क्वेश्चन और इंग्लिश वर्सन की क्वेश्चंस की मदद से इसको हिंदी में रूपांतरित करके आपके लिए लाया गया है। साथ साथ में इंग्लिश और हिंदी का क्वेश्चन पेपर एक साथ में दिखाया जाएगा आपको, तो आप घबराइएगा नहीं, क्योंकि यह सुविधा के लिए ही तैयार किया गया है ताकि आपको समझने में दिक्कत नहीं हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, इसमें तीन क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर वन में, और आपके पास एमसीक्यू वाले क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन में आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर भौतिक राशि होना चाहिए, टाइपिंग एरर हो गया है, उसको सुधार लीजिएगा। तो फिजिकल क्वांटिटी होता है इंग्लिश में, इसीलिए यहाँ पे भौतिक राशि होगा। तो इसमें देखिए द्रव्यमान, नेफ्थलीन का द्रव्यमान, नेफ्थलीन का संवेग और नेफ्थलीन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। तो नेफ्थलीन बॉल जो होता है, नेफ्थलीन का जो गोला होता है, उसके लिए बात किया जा रहा है, जिसको हम लोग आप जानते हैं कि टॉयलेट पैन में इसका इस्तेमाल किया जाता है या फिर कपड़ों के साथ में रख दिया जाता है नेफ्थलीन को, ताकि दुर्गंध नहीं आए, है ना। तो आपको समझने के लिए मैं नेफ्थलीन के बारे में बताया। तो यहाँ पर बताना है कि भौतिक राशि जो मापने योग्य नहीं है, यह बताना है आपको। तो आपको जान लेना होगा भौतिक राशि क्या है। आप याद करिए, पहला वाला जो पाठ पढ़े थे, पहला वाला चैप्टर जो पढ़े थे, उसमें बताया गया है कि जिनका माप तौल ज्ञात किया जा सकता है उन्हें भौतिक राशियाँ कहते हैं। तो आप तो गंध को माप तौल नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए सही ऑप्शन क्या होगा, सी। तो पहला का सही ऑप्शन कौन है, सी है। याद करके रखिएगा, आप ठीक कर लीजिएगा। दूसरा देखिएगा, आइसोबार के लिए सही विकल्प यह है कि उनका बराबर द्रव्यमान होगा, समान संख्या में प्रोटॉन या बराबर संख्या में न्यूट्रॉन या बराबर संख्या में द्रव्यमान संख्या, बराबर द्रव्यमान संख्या होती है, मतलब मास नंबर इक्वल होगा या पूछा गया है, बताया गया, तो इसमें कौन सा होगा ये आपको बताना है। तो सही उत्तर क्या है, बराबर द्रव्यमान संख्या होती है। तो आइसोबार्स जो होता है, आइसोबार, आइसोबार में आप क्या जानते हैं, आइसोबार्स में आप देखते हैं जैसे एच वन वन लिखे आप, ठीक है, तो ऊपर वाला जो है वो मास नंबर इक्वल होगा, यही बताना है, ठीक है, मास नंबर बराबर हो जाएगा, एटॉमिक नंबर नहीं, मास नंबर सेम होना चाहिए, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको समझ के रखना है कि मास नंबर सेम होगा तब जाके वे क्या कहलाएंगे, आइसोबार होगा। तो मैं एग्जांपल के तौर पे आपको दिखाने के लिए यहाँ पर ऊपर में दिखाया कि ऊपर में जो रहता है मास नंबर रहता है, तो मास नंबर आइसोबार में सेम होता है। एटॉमिक नंबर जब बराबर होगा, एटॉमिक नंबर जब बराबर होगा तब वो क्या कहलाएगा, आइसोटोप्स कहलाएंगे, ठीक है। तो ये सब आपको मालूम है। तो सही ऑप्शन इसमें कौन सा होगा, डी वाला होगा। फिर देखिए संवेग का बीमा क्या है, संवेग मतलब मोमेंटम, तो मोमेंटम होता क्या है, संवेग, तो मोमेंटम कैपिटल एम से लिखते हैं हम लोग, मान लीजिए। तो मोमेंटम मतलब होता है क्या, मात्रा गुना वेग, मतलब वेलोसिटी, यह होता है। तो मात्रा का अगर हम लोग डायमेंशन लिखेंगे एम और वेलोसिटी का डायमेंशन लिखते हैं तो M to the power zero, L और T to the power minus one. तो इन सबको जब एक साथ में कंबाइन करते हैं तो आप देखिए M L T to the power minus one. तो यह हो गया किसका, यह हो गया आपका मोमेंटम, संवेग की डायमेंशन, संवेग का विमा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, डी वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूँ आपको समझ में आ गया होगा। तब ध्यान से देखिए तो पहला का आंसर कौन सा होगा, ये वाला सी को अंडरलाइन कीजिएगा, सेकंड वाले में डी को अंडरलाइन कीजिएगा और थर्ड में डी को अंडरलाइन कीजिएगा। तो उम्मीद कर रहा हूँ आपको SK Study Point Siliguri का पहला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा PHYSICAL SCIENCE का, एकदम इजी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर बढ़ते हैं, जिसमें बोला गया है क्या, एमसीक्यू हम लोग कर लिए, जिसमें बोला गया है आपको बताना है कि सही या गलत है, determine whether the following statements are true और फॉल्स। तो निर्धारित करिए आपकी सही कथन कौन सा है सही कथन और कौन सा है गलत कथन। तो देखिए सबसे पहला जो है विशिष्ट गुरुत्व, जिसको हम लोग बोलते हैं स्पेसिफिक ग्रेविटी, ठीक है, स्पेसिफिक ग्रेविटी, ठीक है, तो इसमें इकाई नहीं होती है, ठीक है, तो क्या है, सही है, यह वाला क्या है, सही है। आप पढ़े होंगे कि कुछ राशियां हैं जिनकी इकाई नहीं होती है, उन सबको समझ के रखिएगा। दूसरा वाला देखिएगा, यदि कोई वस्तु आर सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्ताकार पथ के आधे भाग को तय करती है, तो मान लीजिए कोई एक वस्तु है जिसकी रेडियस यहाँ पर देखिए आर है और यह वृत्त हो गया, तो मान लीजिए ये बीच में मान लेते हैं इसको, ठीक है, यहाँ से, तो यहाँ से चलते चलते यहाँ तक पहुँचा कोई भी वस्तु, देखिए इस तरह से। तो अगर पूरी इसकी हम लोग बोलेंगे परिसीमा, जिसको अगर कवर करता है तो पूरा हो गया ये, तो यहाँ पे तो हाफ हो रहा है, तो कितना हो गया पाई आर. तो यहाँ पर जो दूरी हो गया यहाँ पे एक ही दिशा में, देखिए यहाँ पे तो डिस्प्लेसमेंट तो पाई आर हो गया, आर तो कतई नहीं होगा, तो दूसरा वाला क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है, तो दूसरा वाला गलत हो गया। तीसरा वाला देखिएगा जिसमें दिया गया यदि कार्बन 12 स्केल में क्लोरीन का परमाणु भार इतना है, ठीक है, एटॉमिक वेट, एटॉमिक वेट देखिए इतना है, तो क्लोरीन के एक परमाणु का द्रव्यमान, देखिए परमाणु का मतलब एक एटम का जो मास होगा वह कितना होगा, इतना ए एम यू या यू लिखते हैं होगा। तो ये क्या है, यह भी सही नहीं है, यह, यह भी क्या है, क्या बोलेंगे इसको, सही है बोलेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप इन सबको बताएंगे। याद करके रखना होगा आपको कि किसी तत्व का परमाणु का द्रव्यमान एटॉमिक मास जो होता है वो क्या होता है, किसी तत्व के एक परमाणु का द्रव्यमान को भाग कौन देता है, कार्बन 12 के स्केल के द्रव्यमान का 1/12 भाग के बराबर होता है। तो अगर आप चाहें तो कैलकुलेशंस कीजिएगा तो आप देखिएगा क्या, किसी के एक परमाणु का द्रव्यमान क्या होगा, एटॉमिक नंबर, उस एटॉमिक वेट जो होगा उसी तत्व का एटॉमिक वेट कहलाएगा। इसीलिए यहाँ पर जो आप देखेंगे वह इधर में ही भी आएगा, ठीक है, केवल यूनिट वेरी कर जाएगा, इसलिए घबराने की जरूरत नहीं, आप इसी तरह से याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री को देखिए। क्वेश्चन नंबर थ्री में आपके पास है <clears throat> density of what hydrogen this much. देखिए डेंसिटी दिया गया है और आपको क्या बताना है इसमें, इसको कन्वर्ट करना है एसआई सिस्टम में। देखिए एसआई इकाई में बताना है। एकदम इजी है, आपको इसके पहले सॉल्व करने के पहले कुछ कंसेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए। देखिए ध्यान से समझ लीजिए, साइड में मैं लिख रहा हूँ one K G equal to one thousand gram होता है, ये तो पता है, या फिर वन ग्राम इक्वल टू हम लोग लिखेंगे तो कितना लिखेंगे, one by one thousand K G लिखेंगे। इसी को अगर ब्रेक करूँगा तो, या फिर पावर के रूप में लिखूंगा इंडिसेस को मदद लेके तो कितना लिखूंगा, ten to the power minus three K G, ऐसे लिखेंगे। ये सब याद रखना है आपको। फिर one metre cube equal to कितना हो जाता है, वन थाउजेंड लीटर होता है, ठीक है। और वन लीटर इसी को अगर तोड़ के लिखूंगा तो कितना होगा, या फिर पावर में लिखूंगा तो minus three, ten to the power minus three metre. यह अगर आपके दिमाग में बैठा हुआ है तो आपको इसको सॉल्व करने में दिक्कत नहीं होगी। साथ में आपको यह भी याद रखना है कि एसआई पद्धति में, एसआई पद्धति में जो बल की इकाई हो, एसआई पद्धति में जो डेंसिटी की इकाई होती है वह क्या होती है, केजी पर मीटर क्यूब। और एसआई पद्धति तो समझ गए, सीजीएस में ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो यह इकाई होती है जिसको आपको याद करके रखना है किसी का डेंसिटी के लिए। तो अब आपको क्या करना है, इस चीज़ को, यह देखिए इस चीज़ को हाइड्रोजन गैस का घनत्व है, इसको आपको बदलना किसमें, एसआई पद्धति में। कुछ नहीं, आप बस लिखिएगा घनत्व, लिखते जाइए इस तरह से point zero eight nine eight gram per litre, ठीक है। अब इसको मैं क्या करूँगा, इसको मैं पावर में कन्वर्ट कर देता हूँ, ठीक है। Eight point nine eight into ten to the power minus three gram per litre ऐसे लिख दिया। अब क्या कर रहा हूँ देखिए, eight point nine eight into ten to the power minus three gram और इसको नीचे में कर दिया वन लीटर। इसको इस तरह से समझाने के लिए आपको ऐसे लिख रहा हूँ ताकि आप आसानी से समझ पाएंगे। देखिए अब वन लीटर, इसको तो मुझे मीटर में करना है तो कितना लिखूंगा, ten to the power minus three metre. यह देखिए इस चीज़ को मैंने यहाँ पे लिखा। फिर eight point nine eight into ten to the power minus three, अब इसको किस में कर रहा हूँ, केजी में कर रहा हूँ, तो केजी में कितना लिखूंगा, ten to the power minus three K G.
हो गया। अब जब यह हो गया तो इसको मैं जब एक ही साथ में यूनिट में एक ही साथ में लिखूंगा तो कितना होगा, देखिए लॉ ऑफ इंडिसेस का यूज़ कीजिए, तीन और तीन मिलकर यहाँ पे छः हो गया। या फिर मान लीजिए इसको हम लोग काट देते हैं, ठीक है, इसको हम लोग काट देते हैं। देखिए कलर चेंज कर देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी होगी। ये देखिए ये वाला और ये वाला कट गया तो ten to the power minus three हो गया, और यहाँ पे के जी और फिर पर मीटर क्यूब, तो यहाँ पर भी मीटर क्यूब था, यहाँ भी मीटर क्यूब रह गया। तो इस तरह से आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। इसको फिर चाहे तो पॉइंट में डिवाइड करते हुए फिर और आगे बढ़ा दीजिए, फिर लिख दीजिए, किंतु मैं चाहूँगा आप इसी तरह से लिखिए ताकि आपको समझने में आसानी हो। ठीक है, उम्मीद कर रहा हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगर कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कीजिएगा तो मुझे पता चल जाएगा कि हाँ आपको कहाँ पे समस्या हो रही है। अगर अभी तक आप SK Study Point Siliguri के सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि आपके कमेंट्स से और शेयर करने से और बेहतर से बेहतर वीडियो बनाने की इंस्पिरेशन हम लोगों को मिलती रहती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन में 3.2 क्या बोलता है। क्वेश्चन नंबर देखिए 3.2 में आप ध्यान से देखिए, इसमें दिया गया है कि तत्वों के परमाणु और इलेक्ट्रॉन के कुल संख्या इतनी है। ठीक है, इसके पहले आपको मैं एक चीज़ बता देता हूँ, आपको यहाँ पर समझ लेना जरूरी है एटॉमिक नंबर, मतलब इसको बोलते हैं परमाणु संख्या। ठीक है, परमाणु संख्या क्या होता है इस चीज़ को समझ लीजिए, फिर मात्रा संख्या समझिए कि क्या होता है, जिसको मास नंबर बोलते हैं। ठीक है, ये दो कंसेप्ट आपको समझ लेना बहुत ज़रूरी है। मान लीजिए मैंने लिखा यहाँ पर एन ए इलेवन ट्वेंटी थ्री, तो जो नीचे वाला हिस्सा है 11, यह कहलाएगा परमाणु संख्या, और जो ऊपर वाला है वह कहलाता है, जो ज़्यादा रहता है वो मास नंबर। ठीक है, और जो एटॉमिक नंबर है वही बताता है प्रोटॉन की संख्या। और इतना जान के रखिएगा, अगर यह परमाणु है तो उसमें प्रोटॉन की संख्या और इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होती है, बराबर होती है। ये चीज़ को आपको समझ के रखना है। ठीक है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या बराबर होती है किसमें, एक परमाणु में, किंतु यही आयन है तो उसमें प्रो इलेक्ट्रॉन की संख्या घटेगी या बढ़ेगी, याद रखना है। मास नंबर देखिए, मास नंबर क्या बताता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या के योगफल को बताता है। इस चीज़ को भी आप दिमाग में बैठा के रखिएगा।
ठीक है, तो उम्मीद कर रहा हूँ यह कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा, क्योंकि यह कंसेप्ट अगर आपके दिमाग में बैठा हुआ है तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा जो भी चीज़ अभी हम लोग चर्चा करेंगे। ठीक है, तो देखिए प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, तो मैं ऐसे लिखता हूँ, पूरा ही लिख के बता रहा हूँ आपको, इलेक्ट्रॉन प्लस प्रोटॉन। आप ध्यान से सुनिएगा तब जाके आपको किसी स्टेज में समझने में दिक्कत नहीं होगी। तो देखिए यह प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या पूरी है, तो इसीलिए अगर मैं बोलूँ इसलिए प्रोटॉन की संख्या कितनी होगी तो इसकी हाफ हो जाएगी। ठीक है, इस चीज़ को आपको समझ के रखना है क्यों हाफ मैं कर रहा हूँ। ठीक है, तो जब डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, डिवाइड कीजिए तो 92 हो गया। तो 92 इलेक्ट्रॉन है और 92 प्रोटॉन है। इस चीज़ को आप समझ के रखिएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर परमाणु है और परमाणु में इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या समान होती है, इसलिए एक ही बार में मैंने इस तरह से निकाल दिया। ठीक है, नेक्स्ट आपको करना क्या है, नेक्स्ट आप कीजिए यहाँ पे जो दिया गया है मात्रा संख्या या द्रव्यमान संख्या, उसको लिखिए। कितना है द्रव्यमान संख्या, 235 दिया हुआ है। तो इसका मतलब क्या होता है, द्रव्यमान संख्या मतलब प्रोटॉन की संख्या प्लस न्यूट्रॉन की संख्या 235। अब देखिए यहाँ पर प्रोटॉन है इस जगह पे, ऊपर में, ऊपर में आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर प्रोटॉन है ये वाला हिस्सा, और यहाँ पर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है। तो मैं अगर इसमें से घटा दूंगा तो मुझे क्या निकलेगा, न्यूट्रॉन की संख्या निकलेगा ना। तो इसीलिए न्यूट्रॉन, यहाँ पे ये समझ के रखिएगा, न्यूट्रॉन या प्रोटॉन लिखने का मतलब केवल यही नहीं है, यहाँ पे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन समझ के रखना है इनकी संख्या। तो इधर में प्रोटॉन चलाया तो प्रोटॉन कितना है, ये देखिए यहाँ पे घटा दीजिए 235, उसमें से 92 को घटा दीजिए तो आपके पास 143 हो गया। तो यही इसका आंसर हो गया। ठीक है, तो आप अगर ध्यान से सोचिएगा तो यह किसका है, किसका एटॉमिक नंबर है, किसका आ, मास नंबर है, तो आपको समझ में आ जाएगा कि यह यूरेनियम 92 235 है। ठीक है, यूरेनियम का एक आइसोटोप है, 238 भी होता है और 235 भी होता है। तो यूरेनियम का 92 235 वाला तत्व है जिसमें प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या 184 दिया गया है और मास नंबर दिया गया है 235। तो इसी की मदद से आप इस तरह से कैलकुलेशंस करके इस न्यूमेरिकल को सॉल्व कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन जो है उसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं, जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है यूजुअली एग्जाम की दृष्टि से भी और ऐसे भी। हम लोग इसमें चर्चा कर रहे हैं MODEL ACTIVITY TASK जुलाई 2021 के क्वेश्चन पेपर को, और यह क्वेश्चन जो है वह है बेस किया हुआ मोशन पे बेस किया हुआ क्वेश्चन, मोशन इक्वेशन पे बेस्ड किया हुआ क्वेश्चन है, जिसमें हम लोग ध्यान से देख के समझेंगे कि यहाँ पर एक ट्रेन देखिए 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चल रही है, गति से चल रही है, और ब्रेक लगाया गया तो वह देखिए 1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का मंदन प्राप्त कर लेता है। तो रुकने में कितना समय लग रहा है, कितना आवश्यक समय होगा कि ट्रेन रुक जाएगी, इस चीज़ को ज्ञात करना है। आपके पास दिया क्या है उसको देख लीजिए और समझिए। आपके पास दिया गया है क्या, यहाँ पर ट्रेन चल रही है तो इनिशियल वेलोसिटी जो होती है उसको हम लोग प्रारंभिक वेग लिखते हैं। तो प्रारंभिक वेग कितना है, u equal to 60 kilometre प्रति घंटा। इसको हम लोग बदल देंगे किसमें, मीटर पर सेकंड में बदल देंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर दिया हुआ है मीटर में, तो सब एक ही यूनिट में होना चाहिए, इसलिए हम लोग इस तरह से करेंगे। देखिए मैं इसमें कैलकुलेशंस नहीं करूँगा, बस इतना ही करके लिख के छोड़ दिया मैं। अब देखिए यहाँ पर अंतिम वेग कितना है, चूंकि यह ट्रेन रुक जा रही है, ठीक है, इसलिए इसकी अंतिम वेग जो होगी वह जीरो होगी, और चूंकि मैं इसको एक ही यूनिट में लिख रहा हूँ तो जीरो मीटर पर सेकेंड लिखने का कोई मतलब ही नहीं होता है, फिर भी हमने लिख दिया। फिर यहाँ पर देखिए मंदन है, जो त्वरण है नेगेटिव वाला है, इसीलिए यह क्या है माइनस में लिखना पड़ेगा, 1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। इस तरह से आपको लिख लेना है। और आपको समय ज्ञात करना है, समय, समय मतलब टी ज्ञात करना है, यह है। तो आप क्या लिखेंगे, आप जानते हैं जो फॉर्मूला होता है उस चीज़ को आप लिखिएगा समीकरण से, गति का जो समीकरण है, motion equation, equation of motion जिसको बोला जाता है, ठीक है। इक्वेशन ऑफ मोशन में आप चार तरह के इक्वेशंस पढ़ते हैं, तो तीन तरह का बेसिकली पढ़ते हैं, तो उसमें से जो पहला वाला है v equal to U plus A T, इसको हम लोग यूज़ करेंगे, ठीक है, जो जिसमें एक्सेलरेशन वाला है इसमें, और अगर रिटार्डेशन है तो उसमें माइनस पुट करेंगे तो अपने आप ही सारा कैलकुलेशन बनता चला जाएगा। यहाँ पे मीटर पर सेकेंड, फिर 60 into five by eighteen metre per second plus ए, तो ए कितना है minus one metre per second square और यहाँ पे टाइम टी है, ठीक है। तो समझ में आ रहा होगा टी।
और टाइम हो गया।
अब देखिए इसको जब हम लोग कैलकुलेशंस करेंगे तो एक ही साथ में एक ही बार में अगर करूँगा तो कितना हो जाएगा, यह वाला हिस्सा अगर इधर आता है तो one metre per second square into T और यहाँ पर केवल sixty into five by eighteen metre per second यह हो गया। अब देखिए यहाँ का वन जब उधर में जाएगा या पूरा डिवाइड करेगा इसको, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा नीचे में जाएगा तो यहाँ के एक मीटर एक मीटर कट जाएगा, सेकंड सेकंड कट जाएगा और एक सेकंड ऊपर चला जाएगा। तो आपके पास क्या होगा, T equal to sixty into five by eighteen, केवल सेकंड बच जाएगा, ठीक है। ध्यान से समझिए क्या मैं बोलना चाह रहा था। मीटर पर सेकंड है यहाँ पर और उधर से मीटर पर सेकंड स्क्वायर आया, कट गया ऊपर का दोनों, नीचे में पर सेकंड आएगा ये वाला हिस्सा, तो पर सेकंड को हम लोग माइनस वन में ऐसे लिखते हैं तो ये ऊपर चला गया तो इतना हो गया, इसलिए हम लोग यहाँ पे सेकंड लिखे हैं। अब इसको जब कटिंग करेंगे आप तो कितना होगा, फिफ्टी बाई थ्री आ गया, ठीक है। ये देखिए तीन और यहाँ पे दस, ठीक है, तो पचास हो गया। तो इसको जब डिवाइड करेंगे आप तो सोलह पूर्णांक दो बटे तीन सेकेंड, मतलब सोलह दशमलव छः सात सेकेंड आपका जो टाइम हो गया वह हो गया। तो जो ट्रेन है उसको रुकने में कितना समय लग रहा है, सोलह दशमलव सिक्स सेवन सेकेंड्स लग रहे हैं। तो इस तरह से आप जितने भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है इस पर आधारित उसको प्रैक्टिस किया कीजिएगा। ऐसा नहीं कि बस एक ही क्वेश्चन कर लिए प्रैक्टिस, क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करके आप स्कूल में सबमिट कर दिया हो गया, वैसा नहीं, आप प्रैक्टिस कीजिएगा इन सबको। Thank you very much for watching.